नमस्ते दोस्तों, CineMahaul में आपका स्वागत है। और आज फिर से एक ट्रेलर रिव्यू, इस बार लाल कप्तान, यह नवदीप सिंह की फिल्म है। नवदीप सिंह एक अलग किस्म की फिल्म है। मनोरमा सिक्स फीट अंडर आपने देखी होगी, एन भी आपने देखी होगी। आ, उनकी फिल्मों का कंटेंट बहुत ही सांद्र होता है। आ, सांद्र बोलें तो बहुत ही गाढ़ा होता है, कुछ ऐसा गाढ़ा जो उसका रंग बहुत चढ़ता है और चढ़ता है तो अपनी एक निशानी छोड़ जाता है। उनकी फिल्में याद रह जाती हैं और यही उनकी सबसे बड़ी खूबी है। लाल कप्तान का ट्रेलर देखते हुए ये लगा कि वे अपने पूरे अंदाज के साथ यहाँ फिर से आ रहे हैं। इस ट्रेलर में सबसे बड़ी खूबी ये लगी कि यह ट्रेलर कुछ भी बताने के बजाय यह दर्शकों की जिज्ञासा बढ़ाता है। यह भेद खोलने के बजाय भेद को गहरा करता है। तो ऐसा लग रहा है कि ज़रूर हमें कुछ एक रोचक, रोमांचक, रहस्यपूर्ण और कुछ एक नई ज़मीन की कहानी देखने को मिलेगी। नवदीप सिंह लगातार नई नई कथा भूमि एक्सप्लोर करते रहे हैं। इस बार वे राजस्थान गए हैं और राजस्थान में एक नागा साधु की ये कहानी लग रही है जिसको सैफ अली खान प्ले कर रहे हैं। सैफ इस फिल्म में बिल्कुल एक अलग अंदाज में दिख रहे हैं। सैफ के बारे में हमारी धारणा बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन जब वे समर्थ फिल्मकारों के साथ आते हैं तो कुछ नया करते हैं, कुछ कमाल करते हैं। हमने विशाल भारद्वाज के ओंकारा में उनको देखा है। हमें उम्मीद है कि नवदीप सिंह भी उनकी प्रतिभा के उस पहलू को उजागर करेंगे जो अमूमन हम देख नहीं पाते हैं। इस फिल्म के निर्माता आनंद एल राय हैं। आनंद एल राय वही जिन्होंने रांझना बनाई, जिन्होंने तनु वेड्स मनु बनाई और जिन्होंने ज़ीरो बनाई। ये तो उनके निर्देशन की फिल्में थी, लेकिन जब वे निर्माण करते हैं तो बिल्कुल एक अलग ज़मीन पर चले जाते हैं और इस बार फिर दिख रहा है कि वे कुछ नया कर रहे हैं। उन्होंने तुम्बाड़ जैसी फिल्म का समर्थन किया था, उन्होंने शुभ मंगल सावधान बनाया था, उन्होंने शुभ मंगल ज़्यादा सावधान की तैयारी कर ली है। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आनंद एल राय के समर्थन और नवदीप सिंह के निर्देशन में यह फिल्म कुछ विशेष लेकर आएगी, कुछ तो लाली बिखेरेगी जो हिंदी फिल्मों से लगातार गायब होती जा रही है।